जैहिन सात्यों, वेलकम टू सेल्फ स्टेडी किलासेश वे सुमिज जैन, यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आप बरगतीन, MPTET, बरगतीन की तैयारी कर रहे हैं, CTET की तैयारी कर रहे हैं या फिर ऐसे एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जिसमें परियावरन पूछा जाता है, तो उसके लिए बहुत ही महत्पूर्ण वीडियो है, ठीक है तो दोस्तो परियावरन की बारे में देखो हम आज की वीडियो में क्या जानेंगे सबसे पहले तो आपको पता होगा NCERT में, बरतमान परियावरन अध्यापन कारिकरम को कितनी थीमों में बाटा गया, इसी की आधार पर आपका भी पाटकरम दिया है, ठीक है तो इसको आप देख लेना, इसको बिलकुल है ना, और आपरेशन बिलैक बोट के बारे में जानेंगे, ठीक है, हंटर आयोगी, बिभिन परकार के आयोग, और समीतियों के बारे में इसमें जानेंगे, ठीक है, आपकी सिक्षन विधिया जो है, उसके बारे में जानेंगे, तो इस अध्यन में हम जाने हैं आपकी कक्षा 3 से लेकर 5 तक जो परियावन पुस्तक का सीरसक है वो आपको पता होनी चाहिए क्या सीरसक है अंगरेजी का सीरसक क्या है हिंदी मीडियम का सीरसक क्या है परियावन पुस्तक का तब आपको यह सारे की सारे जो फैक्ट है इस वी लिश्ट में देखें 50-60 वीडियो अप्लोड हो चुके परियावरण की वो जरूर देखें तो इसके बारे में जानती है चलिए दोस्तों तो और कुछ महत्पूर्ण प्रस्णों पराहम चर्चा करने बारे हैं सबसे पहले देखते हैं परियावरण सिक्षा आधारित है तो सभी को पता है कि यह बाल केंद्रित आधारित है ठीके परियावरण दिन में NCF सुझाती है तो क्या सुझाती है बच्चों के इस्कूली जीवन को बाहर के जीवन से जोड़ना ये NCF सिखाती है परियावरन अध्यन में ठीक है परियावरन अध्यन में पार्ट क्रमों को बाटा गया है तो छे थीमों में बाटा गया है पार्ट क्रम को ठीक है ये याद रखना है बरतमान परियावरन अध्यन पाटक्रम को 6 मुख थीमों में बाटा गया है देखो परिवारिवम मित्र, भोजन, पानी, आबास, यात्रा यह हम चीजें कैसिस बनाती है यह जो है 6 थीमों में परियावरन अध्यन को परियावरन पाटक्रम को बाटा गया है तो सभी लोगों को याद रख लीना है, आप से question आएगा, बरतमान में परियावरण अध्यन पार्ट करम को कितने थीमों में बाटा गया है, तब आपका उत्तर होगा 6 थीमों में, ठीके, सभी लोगों को याद रख लीना है, most important है, ठीके, है ना, और ये हमारे course में भी है, ज तो ये 6 पार्ट करम में, 6 थीमों में बाटा गया है, तब आपको याद रख लीना, ठीके, EBS संचेपन का अर्थ है, तो इसका अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ होता है, एन्वार्मेंटल स्टेडीज, ठीके, ये होता है, है ना, तो याद रख लीना, EBS, NCF 2005 से पारिस न कक्चा 3 से 5 तक की NCERT की हिंदी, एबम अंगरेजी में परियावन का सीड़ सक क्या है, तब आपको उत्र होगा आसपास हिंदी में, ठीके, याद रख लीना, है ना, हिंदी एबम अंगरेजी में, तो याद रख लीना है, है ना, और अंगरेजी में क्या है, लोकिंग आसपास और अंग्रेजी में looking around ठीक है याद रख लीना कक्छा 3 से 5 तक की NCERT की हिंदी एवं अंग्रेजी में परयावन का जो सीड़ सक है वो आसपास ठीक है परयावन अध्यन की सिक्षन है तू कौन सा उद्देश नहीं है तब विज्ञान की आधारवूत प्रतेयों और सि देश नहीं माना जाता परयावन अध्यने तू ठीक है बहुत ही महत्पूर्ण फैक्ट है दोस्तो जो आपके एक्जाम की देश्टी से most important है ठीक है आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो like जरूर किया करें ठीक है इसके पहले बहुत सारे ऐसी वीडियो मेंने परयावन सिक्षन की बिधियों को मानते सरी ने दी है किंडर गाटन फ्रोबेल की है प्रोजेक्ट बिधि एक किलपैट्रिक ने दी है अनबेसन एबम खोज बिधि एप्रोफेसर ये आर्म स्ट्रोंग ने दी है तो इतनी चीजें जो महत्पूर हैं दोस्तो वो आपको याद करने है बहुत ही महत्पूर है ये चीजें ये हमेशा पूची जाती है ठीक है अब देखते हैं और भी कुछ ठीक है और क्या है अधिगम सिद्दान्त इबम सम्मंदित सास्त्री है अधिगम सिद्दान्त अलबर्ट बंडूरा ने दिया है है तो इनको आपको याद रख लेना है अब हमें पढ़ना आयोग और समीतिया ठीक है एसपाल समीति देखो 1992-93 में एसपाल समीति बनी है ना इसका जो देखता सिक्छा बिना बोच की है ना इसने कहा कि सिक्छा बिना बोच की नाक्टर एसरादा कर्ष्णन आयोग ये 1948-1949 में बना राश्टिये विस्विद्याले सिक्छा आयोग भी इसे कहा जाता ठीक है राश्टर एसरादा बिस्विद्याले सिक्छा आयोग आपसे पूचा जाएगा कि ये बिस्विद्याले आयोग कब बना तब आपका उत्र होगा 1948-1949 में ठीक है डाक्टर डी एस को ठारी आयोग 1964 में बना सामाज एक उत्तरदायत वा नेतिक सिक्छा के लिए तो ये चीज़ आपको याद होनी चाहिए जस्टिस जे एस बर्मा समीती जस्टिस जे बर्मा समीती दो हजार बारा में सिक्छकों की दक्षता की समय समय पर जांच करना ये इसका उत्देश था जस्टिस जे एस बर्मा समीती आपसे पूचा जाएगा जस्टिस जे एस बर्मा समीती कब बनी दो हजार बारा में इसका उद्देश्त क्या था सिक्षकों की दक्षिता की समझ समय पर जाच करना, ऐसा हमें देखना है, चाल्ज बुड समीती उननीस अठारा सुचंगन में बनी है, भारतिये सिक्षा का इसे मैगना कार्टा भी कहा जाता है, याद रख लेना, भारतिये सिक्षा का मैगना समीटी सरजान सरजेंट समीटी 6-11 वर्स तक के बच्चों को निसुलक वा अनिवार सिक्चा 1944 में ए बना था ठीक है अगर आप से पूछा जाएगा 6-11 वर्स तक के बच्चों को निसुलक वा अनिवार सिक्चा जो है ए उद्देश से कौन सी समीती का था तब आपका उत्रोग सरजान सरजेंट समीती ठीक है ये चीज़ सभी को याद रख रही है है और 1944 में ए बनी थी अंगला देख लेते हैं आयोग और अध्यक्ष देखते हैं भारती सिक्षायोग के अध्यक्ष कोंते तो बिलियम सर्जेंट आयोग के सर्जेंट थे 1944 मादमेक सिक्षायोग लच्छमन स्वामी मुदालियर थे ये 1952 में मादमेक सिक्षायोग या मुदालियर आयोग भी इसे कहा जाता है तो लच्छमन स्वामी मुदालियर इसके अध्यक्ष थे ये चीज़ भी आपको याद रख रख दे और भी कुछ महत्पूर्ण फैक्ट देख लेते हैं जो आपकी परिक्षा की देश्टी से बहुत ही महत्पूर्ण है ठीक है Operation Blackboard एक अप चला 1987-88 में साक्षर्टा मिसन 1988 में सर्व सिक्षा वियान 2000-2001 में ठीक है ये चीज़ सभी को याद रख ली है एक नई राश्टी सिक्षा नीती आई थी 2017 में महिला सिक्षा पर राश्टी समीती दुरगावाई देशमुक समीती उन नीस सो आणठाउं ये महीला सिक्षा पर राश्टी समीती है तो इनको याद रख लेना बहुत ही महत्पून है परियावरन अध्यन की संदर में बोज के बिना सिक्षा क्या बताता है तब आपका उत्रा अवबोद का भार कम करने की जोरत याद रख लेना निम्न में से बताईए परियावरन बोज के बिना सिक्षा क्या बताता है तब आ पूचा जाएगा कि सिक्षण की खेल विदी आधा रहे थे तब आपका उत्रों सिक्षण विदी के सिध्धान्त पर आधा रहे थे ठीके सिक्षण की सबसे बहुमुल निधी है उसकी चात्रों का विस्वास ये चीज़ आपको याद रखते हैं ये सिक्षण की सबसे बहुम प्रियोग साला बिदी है इस बिदी में ज्यान की जो है प्राप्ती सुयम द्वारा प्रियोग करके की जाती है बासा सुपोबली सीखने का सही अनुकरम क्या है सुनना बोलना पढ़ना और प्रिया लिखना ठीक है ये कौशल माने जाती है सबसे बालक पहले सुनता है फिर बोलने लगता है फिर पढ़ने लगता है और अंत में लिखने लगता है ये चीज आप लोगों को जो है देखना है पढ़ने की अच्छमता क्या कहलाती है तो एलेक्सिया और डिसलेक्सिया ये चीज आपको याद रखनी है ठीक है मौखे करूप से सीखने की अचमता अपेच जिया और डिसफेच जिया है ना, लिखने की चमता डिसग्रापिया गलत सीखने की अचमता डिसकेल कूलिया याद रख लिना है है ना, प्रात में किस तरपर सिक्छारतियों का आंकलन करने का सरपसि Native तरीका क्या है जिन प्रस्णों का उत्तर अलग-अलग होता है कहलाते हैं मुक्त अंतवाली प्रस्ण कहलाते हैं जिन प्रस्णों का उत्तर अलग-अलग होता है ठीक है ये मुक्त अंतवाली प्रस्ण कहलाते हैं आपको याद रख लेना आपसे पूचा जाएगा निवने में से बताईए का उत्तर एक ही होता है कहलाती है तो ये बंद अंत वाले कहलाती है बंद अंत वाले तो ये चीज़ें आपको याद रख लेनी है और भी कुछ महत्पूर्ण फैक्ट है जिनको हमें बहुत अच्छे से पढ़ना है ये जो प्रस्ण है GI टेग के बारे में आपने सुना होगा GI टेग मिला है तो GI टेग अतवा भोगोलिक संकेतक उस उत्पाद को दिया जाता है जो किसी बिसिष्ट छेत्र का पिर्ति निधित्व करती है अतवा किसी बिसिष्ट स्थान पर ही पाई जाती है GI टेग किर्शी उत्पादों प्राकृतिक बस्तूओं तथनर्मित बस्तूओं की गुडबत्ता के लिए दिया जाता है ये चीज़ आपको याद रखनी है कुछ महत्पूर्ण किर्सी उत्पादों को मिला जी आई टेग देखो दारजी लिंक चाय को पस्चें बंगाल की जी आई टेग मिला सिर्सी सुपारी के करनाटक की है इसे भी जी आई मर यूर गोड केरल का इसे भी जी आई टेग मिला अलफानसो आम महराष्ट में इसे जी आई टेग मिला है ना कुर्ग अराबिका कॉफी करनाटक में इसे जी आई टेग मिला अराकू बैली अराबिका कॉफी आंध प्रदेश की है इसे भी मिला और सांगली हल्दी महराष्ट की इसे भी जी आई टेग मिला है तो याद रख लेना है सतत एवं ब्यापक मुल्यांकन की एक तकनीक है निदानात्मक मुल्यांकन ये चीज़ आपको याद रख लेना है निदानात्मक मुल्यांकन जो है एक सतत एवं ब्यापक मुल्यांकन की एक तकनीक मानी जाती है परियावन अध्यान में छेत भर्मन का मुख उद्धिस क्या होता है प्रत्यक्ष अनुभाव याद रख लेना है क्या होता है प्रत्यक्ष अनुभाव प्रात्मे किस तर पर परियावरन अध्यन के लिए कौनसी विधी प्रभाव साली है तो कहानी विधी प्रभाव साली है ठीक है दोस्तो यह जो बोक है वो यूथ कॉंपटिशन टाइम्स की है अगर आप चाहते हैं तो खरीद सकते हैं बहुत ही बढ़िया बोक है तो आप जरूर खरीदें अगर खरीदना चाहते हैं तो ठीक है कक्षा एक और दो के लिए परियावर्ण अध्यन विसाय के संदर में सच है परियावर्ण अध्यन से संबंदित मुद्दों और संबंदों का संपादन भासा और गड़ित के माध्यम से होता है ठीक है परियावन अध्यन में बच्चों को जोडने की सबसे प्रभावसाली युक्ति क्या है तो किसे और कहानिया ठीक है परियावन अध्यन पार्टक्रम के छे मुख थीमों में से एक नहीं है तो काम और खिल इस प्रकार से आपसे जो मैंने थीम बताई तीछे वो आपको याद रखनी है परियावन अध्यन में आकलन के लिए संकेत नहीं होना चाहिए तो याद करना ये संकेत नहीं होना चाहिए ठीके परियावन अध्यन की प्रिकृति क्या है तो एक ही किरत है हैना EBS की कक्षा में गती बिदियां है चित्र खीचना कक्षा में जो गती बिदियां वो चित्र खीचना हैना फिल्ड भरमाण स्यामपट का उपियोग ये EBS की कक्षा में गती बिदियां मानी जाती है ठीके तो दोस्तों यहाँ पर हमने कुछ महत्पूर्ण फैक्टों के ब को वीडियो कैसा लगा comment में जरूर बताना इसके पहले बहुत सारे वीडियो मैंने upload किये उनको आप जरूर देखना ऐसे महत्पूर वीडियो महत्पूर महत्पूर जो फैक्ट आपको कहीं नहीं मिलते बो चीज हमने आपको दिये हैं तो पूरी की पूरी प्लेलिस्ट परया एप डाउनलूट करना है उसमें सर्च करना है IAS Study Trick ठीक है तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें जैहिन